केंद्र सरकार की तरफ से pension लाभार्थियों के लिए फिर से बड़ी खबर जारी हो चुकी है। अगर आप भी pension लाभार्थी हैं तो 1 दिसंबर 2022 से पहले आप सभी को कुछ महत्वपूर्ण कार्य करने होंगे, जिसके बारे में हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। अगर pension लाभार्थी यह कार्य नहीं करते हैं तो उनकी pension आना बंद हो जाएगी, उन लाभार्थियों को pension नहीं मिल पाएगी। साथ ही दोस्तों, pension में जो नए नियम लागू किए गए हैं, नियमों में बदलाव किया गया है, उन सभी के बारे में भी हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं। अगर आप एक pension धारक हैं तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं क्या कार्य करना होगा, किन किन pension धारकों को यह कार्य करना है और किन की pension बंद हो जाएगी। वह तमाम जानकारी हम आपको स्टेप बाय स्टेप देने जा रहे हैं। आपसे हमारा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप भी pension अकाउंट होल्डर हैं तो आपको भी हर साल जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होता है। वहीं दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है, जिसको लेकर नए आदेश भी जारी हो चुके हैं। आप सभी जानते होंगे कि पुराने नियमों के अनुसार pension लाभार्थी को अपना जीवन प्रमाण पत्र अंतिम तिथि से पहले दोस्तों जमा करना होता था, यानी कि साल में आपको कोई भी अंतिम तिथि दे दी जाती थी, जिस अंतिम तिथि से पहले आप सभी को अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होता है। लेकिन दोस्तों, केंद्र सरकार की तरफ से नए नियम लागू किए गए हैं, नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है, जिसके अंतर्गत अब आप साल में कभी भी अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, काफ़ी pension लाभार्थियों को नवंबर माह में ही अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होगा। और दोस्तों, कुछ ऐसे pension लाभार्थी भी हैं जो दिसंबर में भी अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों, किन लाभार्थियों को नवंबर में जमा करना है और किन pension धारकों को दिसंबर में जमा करना है, उसके बारे में हम आपको बताएंगे। जीवन प्रमाण पत्र के बारे में तमाम जानकारी आपको देने वाले हैं, तो आप अंत तक बने रहेगा। किन किन pension लाभार्थियों को यह दस्तावेज जमा करना है उसके बारे में भी हम आपको बताने जा रहे हैं। तो दोस्तों, इस साल एनुअल life certificate जमा करने की जो डेडलाइन निर्धारित की गई है वह 30 नवंबर 2022 है। अगर आप सरकारी pension का लाभ ले रहे हैं तो आपको इस तारीख तक अपना life certificate यानी कि जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आप प्राइवेट सेक्टर से कर्मचारी रहे हैं और pension का लाभ भी ले रहे हैं, अब दोस्तों अगर आपके जीवन प्रमाण पत्र की जो जमा की हुई तारीख है दोस्तों वह नवंबर माह की है, तो आपको नवंबर माह में ही अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होगा। यानी कि अगर पहले जमा किए गए जीवन प्रमाण पत्र की तारीख को दोस्तों अब एक साल हो चुका है या फिर एक साल नहीं हुआ है, मान लीजिए कि आपने अपना जीवन प्रमाण पत्र पिछले साल जमा किया था और अब तक उसे एक साल नहीं हुआ है, तो आपको 30 नवंबर तक अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन अगर आपने पहले ही नवंबर माह में अपना दस्तावेज जमा किया था, जीवन प्रमाण पत्र जमा किया था, तो आपको दोस्तों नवंबर माह में ही यानी कि 30 नवंबर तक ही अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना होगा। हालाँकि काफ़ी pension धारक यहाँ पर ऐसे भी हैं जो दिसंबर माह में अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर सकते हैं। अब वह कौन-कौन से pension लाभार्थी हैं, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों E P S nineteen five के pension पेंशनर को इन दो कंडीशन में अपना जो जीवन प्रमाण पत्र है वह नवंबर में जमा नहीं करना है, इनके दिसंबर में जमा करना है। अगर दोस्तों मान लीजिए कंडीशन नंबर एक, अगर आपका pension एक साल पहले शुरू हुआ है तो आपको दिसंबर में माह में ही अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करना है। वहीं कंडीशन नंबर दो, आपने अपना आखिरी life certificate दिसंबर 2021 या उसके बाद जमा किया था, तब भी आपको अपना दिसंबर माह में ही जीवन प्रमाण पत्र जमा कर देना है। इसके अलावा दोस्तों E P S nineteen five pension धारक को एक और सुविधा मिलती है, यानी कि अब चाहे अपना जीवन प्रमाण पत्र लाभार्थी साल के किसी भी दिन जमा कर सकते हैं। यह नया नियम सरकार की तरफ से निर्धारित किया गया है। दोस्तों यह अगले एक साल तक मान्य रहेगा। जब भी आप अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा करेंगे तब तक दोस्तों अगले साल तक यानी कि आपका जीवन प्रमाण पत्र मान्य रहेगा। यह नए नियम सरकार द्वारा निर्धारित किए गए हैं। अगर आप भी ऐसे pension लाभार्थी हैं जो आप पहले से ही नौकरी कर रहे हैं और आपने नवंबर माह में अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा किया था, तो आपको 30 नवंबर से पहले ही अपना जीवन प्रमाण पत्र जमा कर देना है। तो ये था आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी और दस्तावेज जो आपको जमा करना है दोस्तों, यह कार्य करना है। जो भी pension लाभार्थी है कार्य नहीं करते हैं तो उनकी pension को सरकार रोक देगी और फिर वह pension का लाभ प्राप्त नहीं कर पाएंगे। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। आपसे निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।